हेलो स्टूडेंट, मैं Akhilesh Dwivedi CivilJobs Academy के यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। पिछले वीडियो में मैंने MPPSC Mains 2021 में आ, दूसरे पेपर में जो पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन का एक क्वेश्चन आया था, आ, परिबद्ध तार्किकता, उसके बारे में मैंने चर्चा की थी। आज मैं इस वीडियो में आपको किए गए वायदे के मुताबिक MPPSC Mains 2021 के पेपर टू पार्ट ए के 3 markers पर चर्चा करने वाला हूं। आ, मैंने यूट्यूब चैनल पर 3 markers को लिखने के तरीकों को लेकर के एक वीडियो अपलोड किया है। साथ ही 5 markers, 11 markers से संबंधित वीडियो भी यूट्यूब चैनल पर अपलोड हैं, आप उनको देख सकते हैं। उनको देखने से आपको 3 markers, 5 markers, 11 markers को बेहतर तरीके से कैसे लिख सकते हैं इसके बारे में प्रॉपर जानकारी मिल जाएगी। आ, कई स्टूडेंट मुझे बताया कि कई लोगों ने इस पेपर आ, पर डिस्कस किया है 3 markers, 5 markers, 11 markers के बारे में, लेकिन प्रॉपर तरीके से लोगों ने नहीं बताया है। कुछ चीज़ें उन्होंने गलत भी बताई हैं। तो जब आप मेरा वीडियो ये देखेंगे तब आपको कुछ खुद अंदाज़ा लग जाएगा कि किस तरीके से आ, ये 3 markers लिखने हैं। तो मैं स्टार्ट करता हूँ इस सेशन। ये जैसा मैंने अभी बताया है कि MPPSC Mains 2021 जो अभी हुई है हाल ही में, उसका जो दूसरा पेपर है और उसका जो भाग ए है उसके 3 markers के बारे में हम आज बात कर रहे हैं, है ना। तो पेपर सभी ने देख ही लिया है। पहला जो 3 markers पूछा गया है, क्वेश्चन नंबर है 1.1, ये है भारतीय संविधान की प्रस्तावना के 5 अवयव लिखिए। ये पहला क्वेश्चन 3 मार्कर का है। तो जैसा कि प्रश्न में स्पष्ट किया गया है कि प्रस्तावना में 5 जो अवयव हैं वो लिखना है, तो 5 अवयव स्टार्टिंग में ही लिख दिए गए हैं और जो सबसे इम्पोर्टेंट भी हैं, है ना, उसमें संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न, समाजवादी, पंथ निरपेक्ष, लोकतांत्रिक गणराज्य, ये 5 जो तत्व हैं वो स्टार्टिंग में ही प्रस्तावना में लिख दिए गए हैं, तो वो आपको यहाँ पर लिखना है। हालांकि इसमें और भी चीज़ें हैं, जैसे न्याय है, सामाजिक आर्थिक राजनीतिक न्याय है, स्वतंत्रता है, पांच प्रकार की स्वतंत्रताएं दी गई हैं, विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म एवं उपासना की स्वतंत्रता है, समानता यानी समता है, प्रतिष्ठा तथा अवसर की समता के बारे में बताया गया है, बंधुता की बात कही गई है। तो ये भी चीज़ें हैं, लेकिन पांच चूँकि उसने पूछी हैं क्वेश्चन में, इसलिए हमें पांच इंपॉर्टेंट जो तत्व हैं, अवयव हैं, उनको ही यहाँ पर लिखना है। तो ये पांच तत्व आपको ऐसे लिखना है, तीन नंबर इसमें आपको मिल जाएंगे। दूसरा क्वेश्चन है 1.2, जिसमें कहा गया है भारतीय संविधान में वर्णित स्वतंत्रता के कोई चार पक्ष बताइए। चार पक्ष कौन-कौन से हैं ये पूछे गए हैं इसमें। तो स्वतंत्रता के वैसे पांच प्रकार की स्वतंत्रताएं प्रस्तावना में ही दी गई हैं, विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म, उपासना की स्वतंत्रता। इसके अलावा स्वतंत्रता का मौलिक अधिकार अलग से दिया गया है संविधान में, जिसमें आर्टिकल जो 19 है उसमें छह प्रकार की स्वतंत्रताएं बताई गई हैं, तो वो भी आप लिख सकते हैं। उसमें चार चीज़ें वो भी उठा के आप लिख सकते हैं, है ना। विचार एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता है, सम्मेलन करने की स्वतंत्रता है, है ना। निरायुध सम्मेलन यहाँ पे लिखा हुआ है। निरायुध का मतलब होता है शस्त्र रहित, बिना शस्त्र के सम्मेलन, उसको कहते हैं निरायुध, है ना। आर्टिकल 19 का जो पहला क्लॉज है उसमें A B C D E और एफ के अलावा जी, एफ के बाद जो है जी आता है, एफ को हटा दिया गया है। तो उस छह प्रकार की स्वतंत्रताएं वहाँ पर दी गई हैं, उसमें कुछ मैंने वहाँ से ली हैं और कुछ प्रस्तावना से उठा ली हैं मैंने। तो ऐसे चार पक्ष यहाँ पर मैंने लिखे हुए हैं। विचार एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता है, निरायुध सम्मेलन करने की स्वतंत्रता है, भ्रमण तथा निवास करने की स्वतंत्रता है, धर्म एवं उपासना की स्वतंत्रता है। इसके अलावा व्यक्तिगत स्वतंत्रता है, है ना, धार्मिक स्वतंत्रता है, व्यक्तिगत स्वतंत्रता है, व्यापार करने की स्वतंत्रता है, संघ बनाने की स्वतंत्रता है, है ना, जीने की स्वतंत्रता है, ठीक है। तो ये बहुत सारी स्वतंत्रताएं आपके संविधान में दी गई हैं। आ, लेकिन चूंकि चार पक्ष पूछे गए हैं तो मैंने कुछ पक्ष जो है प्रस्तावना से ले लिए हैं और कुछ स्वतंत्रता का जो अधिकार संविधान में दिया गया है वहाँ से ले लिया है। तो इस तरीके से ये दूसरा क्वेश्चन कंप्लीट हो जाता है। अब आगे है 1.3, जिसमें पूछा गया है राज्य के नीति निदेशक सिद्धांतों का मूल हेतु स्पष्ट कीजिए, यानी इसका मूल पर्पज बताना है, मूल उद्देश्य डीपीएसपी का क्या है ये आ, आपको बताना है।
तो इसके मूल पर्पज अगर कहें, नागरिकों के लिए कहें तो सामाजिक आर्थिक न्याय सुनिश्चित करना, अगर देश के लिए कहें तो देश में लोक कल्याणकारी राज्य की स्थापना करना। तो दो तरीके से मैंने मूल हेतु या इसका उद्देश्य बताया है। वो है जनता के लिए अगर हम बात करें तो जनता के लिए सामाजिक आर्थिक न्याय सुनिश्चित करना और भारत को एक लोक कल्याणकारी राज्य के रूप में स्थापित करना, ये जो है इसका मूल हेतु हम लिख सकते हैं। सामाजिक एवं आर्थिक लोकतंत्र की स्थापना करना, ये भी इसमें आ सकता है, है ना। तो लोक कल्याण के राज्य की स्थापना अगर हम लिख दी है तो फिर सामाजिक एवं आर्थिक लोकतंत्र लिखना जरूरी नहीं है। तो ये इस तरीके से इसका आंसर हो जाता है 1.3 का। अब आगे है 1.4, संघ लोक सेवा आयोग यानी यूपीएससी द्वारा भर्ती के कोई दो तरीके लिखिए। यूपीएससी द्वारा जो भर्ती की जाती है उसके दो तरीके कौन-कौन से हैं भर्ती के, तो उसके बारे में यहाँ पर पूछा गया है। 1.4 ये क्वेश्चन है। तो इसमें मैंने ओवरऑल दो तरीके भर्ती के बताए हैं। दो तरीके होते हैं, एक प्रत्यक्ष भर्ती होती है, इसको खुली भर्ती भी बोला जाता है, और दूसरी है अप्रत्यक्ष भर्ती या पदोन्नति द्वारा भर्ती। इस तरह से दो रूप, दो तरीके जो है भर्ती के मुख्य रूप से प्रचलित हैं। प्रत्यक्ष भर्ती में लिखित परीक्षा भी होती है और साक्षात्कार भी होता है। लिखित परीक्षा के अंतर्गत प्रारंभिक परीक्षा यानी प्रीलिम्स एग्जाम होता है, आप सभी देते ही हैं, और दूसरा होता है मेंस, मुख्य परीक्षा, है ना। और नॉर्मली यूपीएससी द्वारा इन्हीं का आयोजन किया जाता है। तो मैंने ओवरऑल जो है दो तरीके बताए हैं, यूपीएससी द्वारा ये दो तरीके अपनाए जाते हैं, लिखित परीक्षा और साक्षात्कार। तो इस तरीके से आप ये पूरा का पूरा लिख देंगे तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। यूपीएससी द्वारा जो तरीके अपनाए जाते हैं भर्ती के, केवल उनको लिख देंगे तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। मेरे ख्याल से ये जो मैंने बताया है इसको लिखेंगे तो आपको तीन में तीन मिल, नंबर मिल जाएंगे। अगला है 1.5, नीति आयोग की गतिविधियों की दो प्रमुख श्रेणियां क्या हैं। ये जो है 1.5 क्वेश्चन आपके पेपर में आया हुआ है। तो बहुत सारी श्रेणियां हैं, बहुत सारे टाइप्स हैं इसके प्रकार की गतिविधियों के, लेकिन यहाँ पर चूंकि दो ही लिखना है तो मेन इसमें थिंक टैंक के रूप में कार्य करने का मैंने पॉइंट बना दिया हुआ है ना। सरकारों के लिए योजनाएं बनाने तथा नीति प्रदान करने वाले थिंक टैंक के रूप में इसका मेन काम हो गया है। एक सोच प्रदान करता है, जो सरकारें नीतियाँ बनाती हैं, कार्यक्रम बनाते हैं, वो किस तरह के कार्यक्रम बनाएं, उनके लिए एक सोच योजना नीति आयोग द्वारा प्रदान किया जाता है। इसके अलावा आर्थिक नियोजन संबंधी इसका कार्य है। सरकारी जो कार्यक्रम हैं उनकी उच्च स्तरीय निगरानी करना, मॉनिटरिंग करना तथा मूल्यांकन कर्ता के रूप में इसके द्वारा काम किया जाता है। तो ये मूल्यांकनकर्ता, आर्थिक नियोजन, थिंक टैंक, ये जो है बहुत महत्वपूर्ण इसकी गतिविधियां हैं, महत्वपूर्ण इसकी एक्टिविटी हैं, जिनको आपको ज़्यादा हाईलाइट करना है। इसके अलावा और भी बहुत सारे इसके कार्य हैं, गतिविधियां हैं, जैसे मानव विकास रिपोर्ट जारी करना है, इसके द्वारा मानव विकास रिपोर्ट जारी की जाती है। इसका एक संगठन है राष्ट्रीय श्रम अर्थशास्त्र शोध तथा विकास संस्थान करके एक संगठन है जो मानव विकास रिपोर्ट जारी करता है। इसके अलावा विकास निगरानी तथा मूल्यांकन कार्यालय एक संगठन है, इसके अंतर्गत वो मूल्यांकन संबंधी काम करता है, निगरानी संबंधी काम करता है। इसका एक क्वेश्चन, इसका क्वेश्चन MPPSC प्री में पूछा भी गया, इसकी स्थापना पूछी गई थी। इसके अलावा इसका एक काम नवाचार से संबंधित है, नवाचार तथा उद्यमशीलता को बढ़ावा देना। अटल इनोवेशन मिशन करके एक संगठन है, 2018 में इसकी स्थापना हुई थी, तो वो नवाचार तथा उद्यमशीलता के बारे में बताता है, है ना, उसको बढ़ावा देता है, है ना। इसके अलावा गरीबी के निर्धारण के लिए मानदंड डिसाइड नीति आयोग द्वारा किया जाता है, तो ये भी एक इसकी एक्टिविटी होती है, है ना। चूँकि हमें दो ही लिखना थे इसीलिए मैंने दो पॉइंट यहाँ पर आपको बताए हैं बस। तो इस तरीके से 1.5 कंप्लीट हो जाता है। 1.6 मतदान व्यवहार के चार निर्धारक कारक बताना है। इसमें बहुत सारे वैसे आते हैं, लेकिन चूंकि चार लिखना है तो मैंने यहाँ पर चार पॉइंट दिए हुए हैं, ये आप देख सकते हैं। जाति, धर्म, सत्ताधारी दल का प्रदर्शन और मीडिया की भूमिका, ये चार महत्वपूर्ण कारक मतदान व्यवहार के माने जाते हैं। मतदान व्यवहार मतलब जो मतदाता है उसका निर्वाचन को लेकर के क्या बिहेवियर है, किसको देख करके वो मतदान करता है, क्या देख करके वोट देता है, इसको कहते हैं मतदान व्यवहार। तो इसको ये प्रभावित करते हैं। इसके अलावा वर्ग है, लिंग है, भाषा है, ये भी जो है इसके कारक हैं। लेकिन चूंकि यहाँ पर चार ही पूछे गए हैं इसलिए मैंने चार पॉइंट लिखे हैं। सत्ताधारी दल का प्रदर्शन ये बहुत महत्वपूर्ण कारक माना जाता है। इसी को हम कहते हैं एंटी इनकम्बेंसी। एंटी इनकम्बेंसी बहुत बड़ा फैक्टर माना जाता है। इसको देख करके आ, लोग जो है मतदान करते हैं। एंटी इनकम्बेंसी का मतलब होता है जो सत्तारूढ़ दल है उसके खिलाफ उसका जो बिहेवियर रहा है पाँच साल तक, उसके खिलाफ लोगों में जो गुस्सा है, लोगों में जो आक्रोश है, उसको कहते हैं एंटी इनकम्बेंसी। तो इसका बहुत बड़ा फैक्टर है, इसको ध्यान में रख करके लोग वोट करते हैं। तो ये इस तरीके से पूरा हो जाता है। लास्ट चौथा मीडिया की भूमिका है। आ, अगला है 1.7 तिहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम नाइनटीन नाइन्टी टू है ये, कि तीन प्रमुख विशेषताएं लिखिए। ये क्वेश्चन पूछा गया है अधिनियम 1992 का, इसमें अधिनियम का ईयर लिखा नहीं है, है ना। ये क्वेश्चन पहले भी एग्जाम में पूछा गया है, एक दो बार इसको पूछा गया है। तो इसमें बहुत सारे पॉइंट आते हैं वैसे, लेकिन तीन पॉइंट चूंकि पूछे गए हैं, तीन विशेषताएं पूछी गई हैं, तो तीन ही पॉइंट मैंने लिखे हैं। सबसे मेन इसमें होता है पंचायतों को संवैधानिक दर्जा प्रदान करना, ये सबसे महत्वपूर्ण है, तो इसको हम अंडरलाइन भी कर सकते हैं। और संवैधानिक दर्जा प्रदान करके एक नया पार्ट नाइन जोड़ा गया है, भाग नौ, आर्टिकल 243, 243 ए से लेकर के 243 ओ तक जो है इसमें आर्टिकल्स जोड़े गए हैं भाग नौ के अंतर्गत। तो ये पहला पॉइंट इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इसके अलावा आरक्षण की व्यवस्था की गई है। आरक्षण एससी है, एसटी है, ओबीसी है तथा महिलाओं के लिए आरक्षण का प्रावधान इसमें किया गया है। यहाँ पर मैंने आर्टिकल भी लिखा है 243 डी। पंचायतों का कार्यकाल पाँच साल का निर्धारित किया गया है, इसका आर्टिकल भी मैंने लिखा हुआ है आर्टिकल 243। तो ये मेन पॉइंट मैंने लिखे हैं। इसके अलावा राज्य निर्वाचन आयोग की व्यवस्था की गई है, राज्य वित्त आयोग की व्यवस्था की गई है, इनके लेखा परीक्षण की व्यवस्था की गई है और आ, आ, इनकी निर्योगताओं के बारे में बताया गया है, इनके अधिकार तथा शक्तियाँ बताई गई हैं। तो बहुत सारे पॉइंट हैं, लेकिन खास पॉइंट यहाँ पर मैंने तीन बताए हुए हैं, चूँकि तीन इसमें पूछी गई हैं विशेषताएं। अगला है 1.8, स्वयं सहायता समूहों के प्रमुख लाभ कौन से हैं। इसमें उन्होंने संख्या नहीं पूछी गई कि कितने बताना है, प्रमुख लाभ कौन से हैं, तो मेन पॉइंट यहाँ पर आपको बताना है। तो तीन पॉइंट मैंने यहाँ पर लिखे हैं। बचत भावना का विकास होता है, ऋणों के माध्यम से सेठ साहूकारों द्वारा किए जाने वाले शोषण से मुक्ति, महिला सशक्तिकरण इम्पोर्टेंट ये पॉइंट है, महिला सशक्तिकरण एवं ग्रामीण विकास कार्यक्रमों का सफल क्रियान्वयन। क्योंकि ग्रामीण विकास जो कार्यक्रम है उनका जो क्रियान्वयन है स्वयं सहायता समूहों द्वारा किया जाता है। कुछ कार्यक्रम हैं जिनका इनके जरिए क्रियान्वयन होता है, तो इनके जरिए जब क्रियान्वयन होता है तो ग्रामीण विकास को बढ़ावा मिलता है। तो ये इसके खास लाभ मैंने बताए हैं और बहुत सारे पॉइंट हैं, लेकिन चूँकि तीन ही इसमें आ सकते हैं, इतना ही मैटर आ सकता है। पूछिए तो उसने है नहीं है कि कितने आपको लिखना है लाभ, चूँकि इतना ही मैटर तीन नंबर में लिखा जा सकता है, इसलिए जो है आपको इतना ही लिखना पड़ेगा।
अभी जो नई कॉपी आई है, नया पैटर्न जो चल रहा है, उसमें कॉपी छोटी कर दी गई है, स्पेस कम कर दिया गया है, तो आपको उस स्पेस को ध्यान में रखते हुए अपना आंसर अभी से तैयार करना है। दो लाइन में ही आपको आंसर लिखना है। मैंने 3 markers का जो वीडियो है उसमें भी बताया था, अभी भी बता रहा हूँ। बहुत से लोग 3 लाइन के हिसाब से प्रैक्टिस कर रहे थे, कुछ इंस्टीट्यूट 3 markers में तीन तीन लाइन दे रहे थे, तो मैंने कई लोगों को बताया भी कि आप इस तरह से कर रहे हैं तो आपको प्रॉब्लम आएगी, और वही हुआ भी। कई लोगों ने बताया मुझे कि आपने सर सही बताया था। वहाँ पर जो है 2 लाइन ही उन्होंने दी है, और 2 लाइन भी बहुत छोटी-छोटी लाइन है, बीच में 2 लाइन के बीच जो गैप उन्होंने किया है वो बहुत कम किया है, इस तरह से गैप किया है, है ना। तो ये ध्यान रखने का है। इसके आगे है वन पॉइंट नाइन, चुनाव में मीडिया की भूमिका के विविध रूपों का निरूपण कीजिए। यहाँ पर भी संख्या नहीं लिखी है कि कितने रूप आपको लिखना है भूमिका के, है ना। तो यहाँ पर भी मैंने 3 चीज़ें बताई हैं, है ना। जनमत का निर्माण है, उम्मीदवारों के प्रचार का माध्यम ये बनते हैं, मीडिया बनती है। इसके अलावा जनता को सरकार, राजनीतिक दलों तथा जो उम्मीदवार चुनाव लड़ रहे हैं उनके संबंध में सूचनाएं प्रदान जो है मीडिया द्वारा जनता को आ, की जाती है। कहने का मतलब यहाँ पर है कि जो आ, मीडिया है वो जनता तथा सरकार, राजनीतिक दलों एवं उम्मीदवारों के बीच संचार की कड़ी के रूप में कार्य कर रही है। सरकारी योजनाओं को जनता तक पहुंचाया जाता है मीडिया के माध्यम से, और उसके आधार पर जनता वोट करती है, और जनता की जो समस्याएं होती हैं उन समस्याओं को आ, मीडिया सरकार तक पहुंचाती है, और सरकार उन समस्याओं का अगर निराकरण कर देती है तो जनता उसको वोट देती है सरकार को, है ना। तो इस तरीके से जो है मीडिया की भूमिका आपको बताना है। ये 3 पॉइंट मैंने यहाँ पर लिखे हुए। दीनदयाल उपाध्याय ने मानवता के कौन से 4 उद्देश्य बताए हैं? मानवता के 4 उद्देश्य दीनदयाल उपाध्याय ने कौन से बताए, ये जो है क्वेश्चन पूछा गया है। तो इसमें एक्चुअली दीनदयाल उपाध्याय का जो एक सिद्धांत है एकात्म मानववाद, सभी जानते हैं लगभग। तो एकात्म मानववाद का जो सिद्धांत है वो वसुधैव कुटुंबकम तथा पुरुषार्थ पर आधारित है, और पुरुषार्थ के अंतर्गत 4 उद्देश्य बताए गए हैं। आप सभी जानते हैं, धर्म है, अर्थ है, काम है, मोक्ष है, है ना। तो इस तरीके से जो है ये 4 उद्देश्य मानवता के दीनदयाल उपाध्याय ने पुरुषार्थ के जरिए बताए हैं कि उनका जो सिद्धांत है एकात्म मानववाद, वो वसुधैव कुटुंबकम तथा पुरुषार्थ पर आधारित माना जाता है। इसको कई लोगों ने अलग-अलग तरीके से बताया है, लेकिन मेरे ख्याल से तो यही होना चाहिए इसमें।
आगे है 1.11 क्वेश्चन, सरदार वल्लभ भाई पटेल के आर्थिक विचार स्पष्ट कीजिए। अब ये क्वेश्चन थोड़ा सा हटके क्वेश्चन आया क्योंकि सरदार वल्लभ भाई पटेल के आर्थिक विचार कम हैं, बाकी राजनीतिक विचार बहुत हैं। उनका स्वतंत्रता संग्राम में योगदान महत्वपूर्ण योगदान है और राष्ट्रीय एकीकरण में बहुत बड़ा योगदान है, लेकिन आर्थिक विचार उन्होंने ज़्यादा नहीं दिए हैं। जो विचार दिए हैं उनको, उनके बारे में मैंने यहाँ पर लिखा हुआ। समाजवाद का उन्होंने विरोध किया, समाजवाद को अच्छा नहीं माना, उसके स्थान पर पूंजीवाद का समर्थन किया है। राष्ट्रीयकरण के स्थान पर उदारीकरण को उन्होंने मान्यता दी है, इसको अच्छा माना है उदारीकरण को, है ना। तो ये एक पॉइंट हो गया उदारीकरण, और ये हो गया दूसरा पूंजीवाद। इसके अलावा तीव्र औद्योगिकरण पर उन्होंने बल दिया है, है ना। तो ये तीसरा पॉइंट हो गया। तो ऐसे तीन चीज़ें आपको यहाँ पर बताना है तीन नंबर के हिसाब से। ये है आर्थिक विचार सरदार पटेल। आगे है राम मनोहर लोहिया द्वारा प्रतिपादित नौ समाजवाद के कोई दो मूल तत्व बताइए। नौ समाजवाद, है ना, नौ समाजवाद बहुत महत्वपूर्ण then है राम मनोहर लोहिया की। तो दो मूल तत्व बताना है, इसमें क्लियर किया हुआ है, है ना। समाजवाद को नए सिरे से राम मनोहर लोहिया द्वारा प्रस्तुत किया गया है, तो उसके दो तत्व कौन से होंगे मूल तत्व? तो मैंने यहाँ पर लिखा है समाज में परिवर्तन के लिए सप्त क्रांति महत्वपूर्ण योगदान है, महत्वपूर्ण then है लोहिया जी की। और दूसरा है राजनीतिक विकेंद्रीकरण के लिए चौखंभा सिद्धांत। इसके अंतर्गत नीचे सबसे नीचे गांव, फिर इसके ऊपर मंडल, फिर प्रांत और फिर राष्ट्र, ये आते हैं। चौखंभा सिद्धांत एक बार क्वेश्चन आया हुआ है पहले। सप्त क्रांति भी महत्वपूर्ण है, ये अलग से तीन नंबर में, पाँच नंबर में पूछी जा सकती है, है ना। सप्त क्रांति में सात प्रकार की क्रांतियां उन्होंने बताई हैं परिवर्तन लाने के लिए। स्त्री पुरुष में समानता लाने के लिए क्रांति है, जातिगत समानता लाने के लिए क्रांति है, गुलामी के विरुद्ध क्रांति है, स्वतंत्रता के लिए क्रांति है, आर्थिक समानता स्थापित करने के लिए क्रांति है, सत्याग्रह के लिए क्रांति है। तो इस तरीके से जो है सात प्रकार की क्रांतियां उन्होंने बताई हैं। इसको अलग से भी तीन नंबर पाँच नंबर में पूछ सकता है सप्त क्रांति को, और चौखंबा सिद्धांत भी तीन नंबर पाँच नंबर में पूछ सकता है, और चौखंबा सिद्धांत पूछा भी गया है। आगे है एक विषय के रूप में लोक प्रशासन की किन्हीं तीन शाखाओं के नाम लिखिए। इस क्वेश्चन को अलग अलग तरीके से लोगों ने बताया है यूट्यूब पर, लोगों ने जो डिस्कस किया है उसमें बहुत कम लोगों ने इस चीज़ को सही बताया होगा और स्टूडेंट भी काफ़ी इसमें कंफ्यूज हुए हैं। लेकिन बहुत सिंपल क्वेश्चन है देखा जाए। मेरी जो पुस्तक है उस पुस्तक में क्लियर जो है विकास के चरणों में लिखा हुआ है, ये सारी चीज़ें उसमें बताई गई हैं मैंने। नवीन लोक प्रशासन है, आपके सिलेबस में दिया हुआ है। विकास प्रशासन ये भी सिलेबस में दिया हुआ है और तुलनात्मक लोक प्रशासन, ये तीन शाखाएं लोक प्रशासन की मानी जाती हैं। ठीक है, इनके मैंने प्रतिपादक भी लिख दिए हैं। देखिए, ड्वाइट वाल्डो एनपीए नवीन लोक प्रशासन के प्रतिपादक हैं, एडवर्ड विडनर ये विकास प्रशासन के प्रतिपादक हैं, फ्रेडरिक्स ये आपके तुलनात्मक लोक प्रशासन के प्रतिपादक हैं। आपके सिलेबस में नवीन लोक प्रशासन, विकास प्रशासन दिया हुआ है। विकास प्रशासन इस बार आ चुका है। अगली जो एग्जाम होने वाली है उसमें नवीन लोक प्रशासन के आने की बहुत बड़ी संभावना है, बहुत ज़्यादा संभावना है, है ना। तो इसको आपको अच्छे से तैयार करना है। तो ये है। इसके अलावा इसमें एनपीएम भी आ सकता है, नवलोक प्रबंधन भी आ सकता है, सुशासन भी आ सकता है, है ना। लेकिन चूंकि तीन ही लिखना थे तो मैंने यहाँ पर तीन पॉइंट बताए हुए हैं। कुछ लोगों ने लोक प्रशासन की तीन शाखाओं के संबंध में कार्यपालिका, विधायिका, न्यायपालिका बताया हुआ, जो एकदम गलत है। वो सरकार की शाखाएं, सरकार के तीन अंग हैं, है ना। तो इस तरीके से गलत चीज़ें लोग बता रहे हैं, तो आप लोगों को ध्यान रखना है। तो ये हो गया। इसके बाद नियंत्रण के क्षेत्र को प्रभावित करने वाले कोई दो घटक या कारक बताना है। तो मैंने यहाँ पर लूथर गुलिक के बताए हुए दो घटक या कारक बताए। लूथर गुलिक ने चार कारक बताए। इसमें भी कुछ लोगों ने अलग-अलग तरीके से इसको बताया है। चार में दो मैंने यहाँ पर लिखे हैं, कार और समय। कार, समय, स्थान, व्यक्तित्व, है ना। ये चार कारक लूथर गुलिक ने बताए हैं। इसके बाद आगे स्थान आता है और व्यक्तित्व, इस तरीके से ये दो इसमें कारक और उन्होंने बताए हैं। लेकिन चूंकि दो ही पूछे हैं इसलिए मैंने दो यहाँ पर लिखे हैं, कार, समय। आ, कार का मतलब है उच्च पदाधिकारी तथा अधीनस्थ दोनों के कार्यों से है। अगर दोनों के कार्य समान होते हैं तो नियंत्रण का विस्तार क्षेत्र ज़्यादा रखा जा सकता है। अगर दोनों के कार्य अलग-अलग हैं तो नियंत्रण का विस्तार क्षेत्र कम रखना पड़ेगा, सीमित रखना पड़ेगा। समय, समय का मतलब संगठन की अवस्था से होता है, है ना। तो संगठन अगर पुराना है, उसकी नीतियाँ पुरानी होंगी, पदाधिकारी पुराने होंगे, अनुभवी होंगे, तो ऐसी स्थिति में नियंत्रण का विस्तार क्षेत्र बढ़ सकता है। अगर संगठन नया हुआ, तो नियंत्रण का विस्तार क्षेत्र सीमित रखना पड़ेगा। स्थान का मतलब यहाँ पर होता है अधीनस्थों के कार्यालयों की भौगोलिक स्थिति से। अधीनस्थों के अगर कार्यालय भौगोलिक स्थिति में एक ही स्थान पर हैं, अलग-अलग नहीं हैं, एक ही स्थान पर स्थित हैं, तो नियंत्रण का विस्तार क्षेत्र ज़्यादा रख सकते हैं। अगर अलग-अलग फैले हुए हैं उनके कार्यालय अधीनस्थों के, तो ऐसी स्थिति में नियंत्रण का विस्तार क्षेत्र कम रखना पड़ेगा, सीमित रखना पड़ेगा। व्यक्तित्व, अगर दोनों का व्यक्तित्व बहुत आकर्षक है, दोनों योग्य हैं, अनुभवी हैं, दक्ष हैं कार्य करने में, तो नियंत्रण विस्तार क्षेत्र ज़्यादा रख सकते हैं। अगर दोनों अनुभवी नहीं हैं, दक्ष नहीं है, योग्य नहीं है, या उनमें से कोई भी योग्य नहीं है, दक्ष नहीं है, तो नियंत्रण का विस्तार क्षेत्र सीमित रखना पड़ेगा। तो ये इस तरीके से इसके घटक मैंने बताए हैं। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये, आपको पाँच नंबर में पूछ सकता है। ओवरऑल चारों आपको लिखना पड़ेंगे, लूथर गुलिक द्वारा बताए गए हैं। नियंत्रण का विस्तार क्षेत्र का मतलब होता है अधीनस्थों की वह संख्या जिन पर उच्च पदाधिकारी प्रभावी ढंग से नियंत्रण रख सकता है, उसको कहते हैं स्पैन ऑफ कंट्रोल। हिंदी में कहा जाता है नियंत्रण का विस्तार क्षेत्र, लेकिन नियंत्रण का क्षेत्र लिखा है, वैसे ये गलत लिखा है, इसको लिखना चाहिए नियंत्रण का विस्तार क्षेत्र। ठीक है, ये एक्चुअली पेपर में ही ऐसा आया है, इसलिए मैंने यहाँ पर लिखा है, पेपर में नियंत्रण के क्षेत्र करके लिखा है, वैसे आना चाहिए नियंत्रण का विस्तार क्षेत्र। फिफ्टीन नंबर का लास्ट क्वेश्चन है, प्रत्यायोजन के कोई दो लाभ लिखिए, ये पूछा गया है। तो इसमें दो पॉइंट मैंने यहाँ पर लिखे हैं। उच्च पदाधिकारी के कार्यभार में कमी सबसे बड़ा लाभ यही होता है, है ना, क्योंकि प्रत्यायोजन के जरिए उच्च पदाधिकारी आवश्यक सत्ता तथा उत्तरदायित्व के साथ अपने कुछ कार्य अपने अधीनस्थ को सौंप देता है, इससे उसका कार्यभार हल्का हो जाता है। तो मेन इसका जो सबसे बड़ा जो फायदा है, लाभ है, वो यही है कि उच्च पदाधिकारी का कार्यभार कम हो जाता है। तकनीकी प्रकृति के कार्यों का संपादन सही ढंग से हो जाता है। कुछ ऐसे कार्य आ जाते हैं जो तकनीकी प्रकृति के होते हैं, उनको उच्च पदाधिकारी सही ढंग से नहीं कर पाता है, तो वो उनको जो है अधीनस्थ को सौंप देता है। ऐसे अधीनस्थ को जो उस तकनीकी प्रकृति कार्य के लिए जाना जाता हो, उसमें दक्ष हो, तो ऐसी स्थिति में जो तकनीकी प्रकृति कार्य है उसका सही ढंग से संपादन संभव हो पाएगा। तो ये मेन पॉइंट मैंने लिखे हैं। इसमें ध्यान रखना ये होता है कि जैसे दो पूछे पॉइंट पूछे गए हैं, दो महत्वपूर्ण आपको लिखना है, दो और भी लिखे जा सकते हैं, बहुत सारे पॉइंट हैं। जैसे अधीनस्थों के मनोबल में वृद्धि है, आत्मविश्वास में वृद्धि है, उन उनमें निर्णय लेने की क्षमता में वृद्धि है, है ना, लाल फीताशाही में कमी है, कार्य में विलंब में आ, कमी है। तो इस तरीके से और भी पॉइंट इसमें आ सकते हैं, लेकिन दो महत्वपूर्ण पॉइंट यहाँ पर लिखना थे तो मैंने वो लिखे हुए हैं। तो ये है इस तरीके से लास्ट क्वेश्चन, और इसके साथ ये सेशन आज का कंप्लीट हो जाता है। आगे इसी पेपर में जो 5 markers आए हैं, 11 markers आए हैं, उनको मैं आगे डिस्कस करूंगा, आ, आप लोगों के सामने, और आप लोग इस तरीके से बने रहें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स में ये बताएं कि आप लोगों को ये वीडियो कैसा लगा। तो आज के लिए इतना ही। Thank you, good luck, जय हिंद।